Hi guys, welcome to my channel once again. So friends, market में वीवो कंपनी लगातार अपने नए नए स्मार्टफोन्स को उतार रही है और दोस्तों आप सभी जानते हैं वीवो कंपनी के स्मार्टफोन्स का प्राइस हमेशा ही दूसरी स्मार्टफोन्स कंपनियों के स्मार्टफोन के मुकाबले में ज्यादा रहता है। तो दोस्तों आज की ही वीडियो में मैं आपके लिए टॉप फाइव ऐसे स्मार्टफोन लेकर आया हूं जो कि आपको लगभग पच्चीस हजार रुपये से कम कीमत के अंदर देखने को मिलते हैं और इनके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। हालांकि दोस्तों इस वीडियो में कुछ फाइव जी स्मार्टफोन भी है और कुछ ऐसे स्मार्टफोन है जो कि काफी समय पहले लॉन्च किए गए थे, लेकिन दोस्तों ये सभी स्मार्टफोन बढ़िया स्मार्टफोन हैं। तो दोस्तों यदि आप भी वीवो कंपनी के फैन हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक, और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर पांच पर आता है वीवो कंपनी का Y seventy two five G smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन एक कंपनी का लो प्राइस फाइव जी स्मार्टफोन है जिसके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर दिया है और इसके अंदर आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने छह पॉइंट अठावन इंच की full H D water drop notch display provide कराई है जो कि बिल्कुल पतले बेजल्स के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर और आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको रियर कैमरा सेंसर तो बढ़िया मिल जाता है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको सेल्फी कैमरा इतना ज्यादा बढ़िया नहीं मिलेगा। और दोस्तों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने स्नैपड्रैगन चार सौ अस्सी फाइव जी का चिपसेट दिया है जो कि ज्यादातर आपको लो प्राइस स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन का फाइव जी चिपसेट देखने को मिलेगा। वेरिएंट के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी रैम के वेरिएंट में उतारा है और इसके अंदर आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन की रैम को आप फोर जीबी तक एक्सटेंड भी कर सकते हैं। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने अठारह वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पांच हजार एम एच की बैटरी भी प्रोवाइड कराई है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन आपको बढ़िया और अच्छा लॉन्ग पावर बैकअप देने वाला है। तो दोस्तों यदि आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग बीस हजार रुपए में मिल जाएगा। और दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर चार पर आता है Vivo Y fifty three S smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन भी कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन है जिसके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर भी आपको छह पॉइंट अठावन इंच की फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि बिल्कुल छोटी वाटर ड्रॉप नोच के साथ आती है और इसके अंदर भी आपको बिल्कुल छोटे बेजल्स देखने को मिलते हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने triple rear camera sensor provide कराए हैं जिसमें आपको चौसठ मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर और सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में स्मार्टफोन जबरदस्त है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने बढ़िया कैमरा सेंसर प्रोवाइड कराए हैं जिससे आप दोस्तों बढ़िया पिक्चर्स को कैप्चर कर सकते हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने मीडियाटेक का चिपसेट प्रोवाइड कराया है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ मीडियाटेक हेलियो जी एटी का चिपसेट दिया है जो कि आपको बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। और दोस्तों अगर स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर भी आपको अठारह वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको लॉन्ग पावर बैकअप दे सकता है। और दोस्तों स्मार्टफोन को भी कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी रैम के वेरिएंट में उतारा है। तो दोस्तों यदि आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग उन्नीस हजार पाँच सौ रुपए के आसपास देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है वीवो वाई सेवेंटी थ्री स्मार्टफोन। दोस्तों ये स्मार्टफोन भी कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन है, जिसके अंदर आपको कंपनी ने बढ़िया फीचर्स दिए हैं। फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने छह पॉइंट चवालीस इंच की full H D super AMOLED U shape की नोच डिस्प्ले प्रोवाइड कराई गई है, जिसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। स्मार्टफोन के अंदर आपको सुपर एमोलेड का पैनल देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिलते हैं, जिसमें आपको चौसठ मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर और सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, जिससे आप बढ़िया सेल्फी को कैप्चर कर सकते हैं और वीडियो कॉलिंग आदि कर सकते हैं। प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव का चिपसेट दिया है। तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको और भी बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन आपको बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने तैंतीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली चार हजार एम एच की बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको बैटरी इतनी ज्यादा बड़ी देखने को नहीं मिलती, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर तैंतीस वाट का देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों आपका स्मार्टफोन बहुत ही फास्ट चार्ज हो। और दोस्तों यह स्मार्टफोन भी आपको मार्केट में आठ जीबी रैम के वेरिएंट में मिल जाएगा, जिसका शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग इक्कीस हजार रुपए में मिलेगा। और दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर दो पर आता है वीवो कंपनी का वीवो वी ट्वेंटी स्मार्टफोन। दोस्तों ये स्मार्टफोन भी कंपनी का बढ़िया स्मार्टफोन है। हालांकि दोस्तों ये स्मार्टफोन काफी समय पहले लॉन्च किया गया था, लेकिन दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने फीचर्स बढ़िया प्रोवाइड कराए हैं। दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको ज्यादातर features Vivo Y seventy three smartphone के जैसे ही देखने को मिलेंगी और इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी वैसा ही है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको छह पॉइंट चवालीस इंच की full H D super AMOLED U shape की नोच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक बढ़िया क्वालिटी की एमोलेड डिस्प्ले है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बढ़िया वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलेगा। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने चौसठ मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर और चवालीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने कैमरा सेंसर जबरदस्त प्रोवाइड कराए हैं, क्योंकि दोस्तों वीवो कंपनी की वी सीरीज के अंदर आपको ज्यादातर बढ़िया कैमरा सेंसर वाले स्मार्टफोन मिलते हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने स्नैपड्रैगन सात सौ बीस का चिपसेट प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको स्नैपड्रैगन का चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि आपको बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर भी आपको कंपनी ने तैंतीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली चार हजार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको बढ़िया बैटरी और बढ़िया फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। और स्मार्टफोन को भी कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी रैम के वेरिएंट में उतारा है, जिसका शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग पच्चीस हजार रुपये में मिलेगा। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर एक पर आता है वीवो कंपनी की वी सीरीज का ही Vivo V twenty one E smartphone. दोस्तों यह स्मार्टफोन कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन है। तो दोस्तों यदि आप वी सीरीज का फाइव जी स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन होने वाला है। तो दोस्तों अगर स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर भी आपको छह पॉइंट चौवालीस इंच की फुल एच डी यू शेप की नोच डिस्प्ले प्रोवाइड कराई गई है, जिसके अंदर आपको बिल्कुल पतले बेजल्स मिलते हैं और इसके अंदर भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर मिलते हैं, जिसमें आपको चौसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा और बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में यह स्मार्टफोन भी जबरदस्त है। इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको रियर और फ्रंट दोनों कैमरा सेंसर बढ़िया देखने को मिलते हैं। प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको मीडियाटेक का चिपसेट देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस देने वाला है और यह स्मार्टफोन ड्यूअल फाइव जी कनेक्टिविटी के सपोर्ट के साथ आता है। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको चालीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली चार हजार एम एच की बैटरी प्रोवाइड कराई गई है। तो दोस्तों बैटरी तो स्मार्टफोन के अंदर भी आपको चार हजार एम एच की ही देखने को मिलती है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर चवालीस वाट का देखने को मिल जाता है, जिससे आपका स्मार्टफोन बहुत ही फास्ट चार्ज होगा। और दोस्तों ये स्मार्टफोन भी मार्केट में आपको आठ जीबी रैम के वेरिएंट में देखने को मिलेगा, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग पच्चीस हजार रुपये में मिलेगा। तो दोस्तों ये थे टॉप फाइव वीवो कंपनी के स्मार्टफोन जो कि आपको पच्चीस हजार रुपये से कम कीमत में देखने को मिलते हैं और इनके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।